मैं लौटी हूँ एक ज़बरदस्त 10 मिनट रेसिपी के साथ, जिसका नाम है मिल्क पाउडर बर्फ़ी। इसमें सिर्फ और सिर्फ तीन ingredients हमें चाहिए और ये ज़बरदस्त बर्फ़ी रेडी हो जाएगी। इस फेस्टिव सीज़न पर ये tasty delicious milk powder barfi try तो करना बनता ही है। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे डेढ़ कप मिल्क पाउडर, यानी कि 200 ग्राम करीब। मिल्क पाउडर मैंने यहाँ पे नेस्ले कंपनी का लिया है। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे शुगर आधा कप से कम, यानी कि 90 ग्राम। इसे आसान करने के लिए आप शुगर को मिक्सी में एक बार ब्लेंड भी कर सकते हैं ताकि पाउडर शुगर आसानी से इसमें घुल जाए। साथ ही इसमें ऐड करेंगे तीन चौथाई कप से कम मिल्क। बॉइल्ड मिल्क है ये, रूम टेम्परेचर पे लेना है, ना ठंडा ना गर्म। अब हैंड बीटर से इसे बीट करना है अच्छे से। आप जो विस्कर आता है उसका यूज़ भी कर सकते हैं ingredients मिक्स करने के लिए। इसको अच्छे से फेंटना है ताकि जो सारे ingredients हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं, कोई भी लम्स ना रहे। कंसिस्टेंसी बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें ताकि ऐसी टेस्टी डिलीशियस recipes की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच पाए। कंसिस्टेंसी जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए, फ्लोई होनी चाहिए। अब एक पैन लेंगे, जो रेडी मिक्सचर है उसमें डालेंगे। फ्लेम को लो ही रखना है। साथ ही साथ इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप से कम घी, यानी कि 30 एम एल। कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। अच्छे से दोनों ingredients को कंबाइन करना है ताकि जो घी है और जो हमारा मिक्सचर है वो अलग-अलग ना दिखे। देख सकते हैं आप, घी बिल्कुल डिसॉल्व हो चुका है। अब इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। आप इसमें स्टर करते हुए स्पैचुला का यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छे से आपका काम होगा स्मूथली। जो भी मिक्सचर साइड्स में लग रहा है उसे भी स्पैचुला की मदद से स्क्रैप कर लेंगे। मुझे इसे रोस्ट करते करते फाइव मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम पर और ये देख सकते हैं आप गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अभी भी इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है, कुक करते रहना है लो फ्लेम पर। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। मीठा खाने का जब भी मन करे तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। सिर्फ मिल्क पाउडर, शुगर और मिल्क से बनने वाली ये रेसिपी बिल्कुल लाजवाब है और फेस्टिव सीजन के लिए तो बहुत ही बेस्ट है। अब इसने एक शेप होल्ड कर ली है, डो बन गया है ये सॉफ्ट डो, तो फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब जिस भी ट्रे में आपको इस बर्फ़ी को सेट करना है वो ट्रे को अच्छे से चारों साइड से बेस से ग्रीस करेंगे घी से और बर्फ़ी का जो मिक्सचर है वो ग्रीस ट्रे में ऐड करेंगे और उसे स्पैचुला की मदद से इसे इस तरीके से सेट करेंगे कि थिकनेस इक्वल हो जाए। अब फाइनली इसको चॉप पिस्ता और बादाम से डेकोरेट करेंगे और स्पैचुला से थोड़ा दबाएंगे ताकि ये बर्फ़ी में सेट हो जाए। जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो इसे रेफ्रिजरेट करेंगे कम से कम एक घंटे के लिए। ठंडी होने के बाद फ्रिज से निकालेंगे और इसे कट करेंगे। बिल्कुल रेडी है ये सर्व करने के लिए, बस इसकी कटिंग बाकी है। तो इसे अपने मनचाहे शेप में कट कीजिए और सर्व कीजिए।
मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। और कोई और रेसिपी आप चाहते हैं जो मैं अपने चैनल पर लेके आऊँ तो वो भी आप मुझे लिख के बताइएगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही टेस्टी डिलीशियस इंस्टेंट recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.